StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable. History of Punjab. Welcome to StudyIQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, आज हम भारत के एक ऐसे राज्य के बारे में बात करने जा रहे हैं जहां के लोग अपने रुतबे, अपनी वीरता और जीने के अंदाज के लिए दुनिया भर में फेमस हैं। ये वो राज्य है जिसे भारत का गोल्डन लैंड ऑफ एग्रीकल्चर कहा जाता है, जहां की हरियाली इसकी पहचान है। ये एक ऐसा राज्य है जिसका अपना गौरवशाली इतिहास है, जहां के लोग कभी बलिदान देने से पीछे नहीं हटे हैं, जिसे गुरुओं की भूमि कहा जाता है। जी हां दोस्तों, आपने सही समझा, हम बात कर रहे हैं Punjab राज्य की। Punjab यानी पांच नदियों की भूमि। Punjab शब्द का पहली बार इस्तेमाल इब्न बतूता के लेखन में मिलता है। इन्होंने चौदहवीं शताब्दी में इस क्षेत्र का दौरा किया था। इस शब्द का इस्तेमाल व्यापक रूप से सोलहवीं शताब्दी के बाद किया गया है। हालांकि Punjab के संस्कृत समकक्ष का पहला उल्लेख महान महाकाव्य महाभारत में भी मिलता है, जहां इसे पंचनाद के रूप में वर्णित किया गया है, जिसका अर्थ है पांच नदियों का देश। वैदिक काल में Punjab को सप्त सिंधु या सात नदियों की भूमि के रूप में जाना जाता था। यह राज्य आज जितना समृद्ध है, उतना ही समृद्ध इसका गौरवशाली इतिहास है। इस क्षेत्र पर शासन करने वाले शासकों में मौर्य, गुप्त, हर्ष, मुगल, सिख और ब्रिटिशर्स शामिल हैं। इन शासकों द्वारा छोड़े गए स्मारक, मकबरे, किले और पूजा स्थल आज भी उनकी गाथा कहते हैं। अंग्रेजों से आजादी के बाद 1966 में वर्तमान Punjab राज्य का गठन किया गया। दोस्तों, Punjab के अतीत के रंग उसके आज को और अधिक उज्जवल कर देते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस ऐतिहासिक सफर को। Ancient history of Punjab. Punjab के प्रारंभिक इतिहास को देखें तो Punjab विभिन्न संस्कृतियों और विचारों वाले लोगों के प्रवास और बसने का गवाह रहा है। अधिकांश विद्वानों द्वारा यह माना जाता है कि Punjab में मानव निवास का सबसे पहला निशान सिंधु और झेलम नदियों के बीच सोन घाटी से मिलता है। यहां से पाषाणकालीन अवशेष मिले हैं। Punjab के आसपास के क्षेत्र में सिंधु घाटी सभ्यता के खंडहर भी पाए गए हैं, जिनमें सबसे महत्वपूर्ण हड़प्पा और रोपड़ है। वैदिक काल की तरफ बढ़ें तो ऋग्वेद का बड़ा हिस्सा लगभग 1500 और 1200 ईसा पूर्व के बीच Punjab क्षेत्र में ही रचा गया है, जबकि बाद में वैदिक शास्त्र यमुना और गंगा नदियों के बीच वाले पूर्व के हिस्से में रचे गए।
वैदिक सभ्यता Punjab सहित अधिकांश उत्तरी भारत को कवर करते हुए सरस्वती नदी के लंबाई तक फैली हुई थी। इस सभ्यता ने भारतीय उपमहाद्वीप में बाद की संस्कृतियों को आकार दिया है। इसी युग में धार्मिक विचारों और प्रथाओं का गठन किया गया। महाकाव्य महाभारत में भी इस क्षेत्र का उल्लेख मिलता है। उस समय Punjab को त्रिगर्त के रूप में जाना जाता था, जो कटोच राजाओं द्वारा शासित था। इसके बाद 550 से 330 ईसा पूर्व के समय एकीमेनिड एम्पायर को खत्म करने के बाद सिकंदर ने अपनी नजरें भारत की ओर मोड़ी। सिंधु को पार करने के बाद सिकंदर का स्वागत तक्षशिला के शासक राजा अंभी ने किया। आगे चलकर सिकंदर का पहला विरोध राजा पोरस से हुआ था। इस क्षेत्र के पहले स्थानीय राजा के रूप में राजा पोरस को ही जाना जाता है। उनका राज्य हाइडिस्पस यानी झेलम और असेसिन्स यानी चेनाब नदियों के बीच फैला हुआ था। पोरस ने ही सिकंदर महान के खिलाफ हाइडिस्पस की प्रसिद्ध लड़ाई लड़ी थी। ग्रीक इतिहासकारों के अनुसार इस लड़ाई में सिकंदर की जीत हुई थी, लेकिन सिकंदर पोरस के युद्ध कौशल से इतना प्रभावित हुआ कि उसने पोरस को उसका राज्य वापस कर दिया। इधर 302 ईसा पूर्व के आसपास चाणक्य की मदद से चंद्रगुप्त मौर्य राजा बने और मौर्य साम्राज्य की स्थापना हुई। इससे पहले इस क्षेत्र पर मगध के शासक धनानंद का शासन था। चंद्रगुप्त मौर्य ने धनानंद को मारकर ही मौर्य शासन की स्थापना की थी। जिस समय चंद्रगुप्त राजा बने थे, भारत की राजनीतिक स्थिति बहुत खराब थी। इधर सिकंदर के उत्तराधिकारी सेल्यूकस निकेटर ने भी सिकंदर की नीति को अपनाते हुए भारत की तरफ रुख कर दिया था। उसने भारत के सिंध वाले क्षेत्र पर अपनी सत्ता स्थापित करने के उद्देश्य से भारत पर आक्रमण किया। सेल्यूकस का सामना उस वक्त के तत्कालीन शासक चंद्रगुप्त मौर्य से हुआ। दोनों के बीच काफी भीषण युद्ध हुआ। चंद्रगुप्त की सेना सेल्यूकस निकेटर की सेना पर भारी पड़ रही थी। इसी बीच सेल्यूकस निकेटर ने अपनी हार स्वीकार करते हुए एक संधि का प्रस्ताव रखा। संधि में सेल्यूकस ने यूनान कब्जे वाले क्षेत्र अरिया, आर्चोसिया, परोपनिषादाई समेत हेरात, कांधार और काबुल को भी चंद्रगुप्त को सौंप दिया। 317 ईसा पूर्व तक चंद्रगुप्त मौर्य ने संपूर्ण सिंध और Punjab प्रदेश पर अधिकार कर लिया। अब चंद्रगुप्त मौर्य सिंध और Punjab के एक क्षत्र शासक बन गए। चंद्रगुप्त मौर्य का विशाल साम्राज्य काबुल, हेरात, कांधार, बलूचिस्तान से लेकर Punjab, गंगा यमुना का मैदान, बिहार, बंगाल, गुजरात और विंध्य और कश्मीर तक फैला हुआ था। इसके बाद Punjab क्षेत्र पर शुंग, कुषाण आदि शासकों का शासन रहा। कुषाण वंश के सबसे लोकप्रिय शासक कनिष्क का साम्राज्य कश्मीर, Punjab, सिंध, उत्तर प्रदेश के अतिरिक्त अफगानिस्तान, यारकंद, ताशकंद तथा खोतान तक फैला हुआ था। कुषाण साम्राज्य के विघटन के साथ ही 320 ईस्वी तक गुप्त साम्राज्य का शासन शुरू हो गया था।
समुद्रगुप्त और चंद्रगुप्त द्वितीय के दौरान उत्तर भारत और दक्षिण भारत में गुप्त साम्राज्य का विस्तार हुआ। इसी दौरान उन्होंने Punjab के हिस्से पर राज किया। स्कंदगुप्त की मृत्यु के बाद साम्राज्य को उत्तराधिकारी के कई युद्धों का सामना करना पड़ा था। अंतिम प्रमुख गुप्त राजा बुद्धगुप्त थे। उनके बाद गुप्त साम्राज्य पूरे भारत में विभिन्न शाखाओं में विभाजित हो गया। गुप्त साम्राज्य के विघटन के बाद उत्तरी भारत पर कई स्वतंत्र शासकों का शासन रहा, जो अपने क्षेत्रों में गुप्त साम्राज्य की परंपराओं को आगे बढ़ाते रहे। 590 ईस्वी के आसपास हर्ष शासन की स्थापना हुई। हर्षवर्धन के दादा आदित्यवर्धन पूर्वी Punjab में थानेश्वर के एक सामंती शासक थे। जब हर्षवर्धन का शासन अपने चरमोत्कर्ष पर था, तब उत्तरी और उत्तरी पश्चिमी भारत का अधिकांश भाग उसके राज्य के अंतर्गत आता था। सातवीं शताब्दी तक भारत पर बाहरी आक्रमणकारियों ने आक्रमण शुरू कर दिया था। ज़्यादातर आक्रमणकारी Punjab क्षेत्र के रास्ते से ही भारत में प्रवेश करते हैं। आइए जानते हैं इसके बाद यहाँ का इतिहास कैसा रहा। मिडीवल history of Punjab आठवीं शताब्दी की शुरुआत में भारत के उत्तर पश्चिम क्षेत्रों पर अरबों ने आक्रमण किया। सन 712 में भारत पर किए गए आक्रमण का नेतृत्व उमैयद खलीफा के सेनापति मोहम्मद बिन कासिम ने किया था। भारत में हुए आक्रमण का उद्देश्य अरब राज्य का विस्तार था। उमैयद खलीफा की अरब सेना ने Punjab में इस्लाम की शुरुआत करते हुए दक्षिण एशिया में प्रवेश किया। इसके बाद नौवीं शताब्दी में Punjab में हिंदू शाही वंश का उदय हुआ, जिसने Punjab और पूर्वी अफ़गानिस्तान के अधिकांश हिस्सों पर शासन किया। दसवीं शताब्दी की शुरुआत में ही तुर्क गजनवी महमूद गजनी ने भारत पर आक्रमण किया। उसने सन 1000 से लेकर 1026 तक भारत पर 17 बार आक्रमण किया। महमूद गजनी ने भारत में पहला युद्ध 1001 ईस्वी में हिंदूशाही शासक जयपाल के विरुद्ध लड़ा। 1004 और 1006 के दौरान गजनी ने मुल्तान के शासकों पर धावा बोला और जल्द ही Punjab भी गजनी के अधीन हो गया। महमूद गजनी ने नगरकोट, थानेसर, मथुरा, कन्नौज समेत दक्षिण में सौराष्ट्र पर लूट के मकसद से आक्रमण किया। उसने जहाँ भी आक्रमण किया, वहाँ के मंदिरों को लूट लिया। भारत पर किए गए उसके आक्रमणों का मुख्य उद्देश्य मध्य एशिया की राजनीति में अपनी महत्ता स्थापित करना था। भारत पर किए गए हमले सिर्फ़ भारत की दौलत को हथियाने के लिए किए गए थे। इस दौलत के बलबूते ही वो मध्य एशिया में अपना विशाल साम्राज्य संगठित करने वाला था। गजनी वंश के कुछ शासकों का नियंत्रण Punjab और सिंध के कुछ हिस्सों में था, जो 1135 तक चलता रहा।
धीरे धीरे एक शक्ति के रूप में गजनी शासन में गिरावट आई और सन 1173 में शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी गजनी की गद्दी पर बैठा। मोहम्मद गौरी ने अपना पहला अभियान 1175 में मुल्तान की ओर छेड़ा और मुल्तान को उसके शासक से मुक्त करा दिया। इसी अभियान के तहत उसने भाटी राजपूतों से कच्छ जीता। सन 1178 में उसने गुजरात पर विजय हासिल करने के लिए आक्रमण किया, लेकिन चालुक्य शासकों से वो जीत न सका। हालाँकि हार के बाद उसे समझ आ गया कि Punjab में मज़बूत आधार बनाए बिना वो भारत के दूसरे हिस्सों को जीत नहीं सकता। परिणाम स्वरूप सन ग्यारह में पेशावर और ग्यारह में लाहौर को उसने अपने कब्जे में ले लिया। सियालकोट का किला अगला शिकार बना। इस प्रकार 1190 तक मुल्तान, सिंध तथा Punjab को अपने अधीन करने के उपरांत मोहम्मद गौरी ने गंगा के दुआब में प्रवेश के लिए रास्ता साफ़ कर लिया। Punjab पर गौरी का आधिपत्य और गंगा दुआब में अपने साम्राज्य के विस्तार का प्रयास उसे राजपूत शासक पृथ्वीराज चौहान के सामने ले आया। तराई के युद्ध के बाद मोहम्मद गौरी अपने सेनापति कुतुबुद्दीन ऐबक के हाथ में भारत की सत्ता देकर गजनी वापस लौट गया। 1206 में उसकी मृत्यु के बाद उसके सेनापति कुतुबुद्दीन ऐबक ने दिल्ली सल्तनत की स्थापना की। अगले 300 वर्षों तक Punjab पर दिल्ली सल्तनत ने शासन किया, जिसका नेतृत्व पाँच असंबद्ध राजवंशों, मामलुक, खिलजी, तुगलक, सैयद और लोदी ने किया। पंद्रहवीं शताब्दी के अंत में Punjab में एक महत्वपूर्ण घटना गुरु नानक द्वारा सिख धर्म का गठन थी। सिख धर्म का इतिहास Punjab के इतिहास और सत्रहवीं शताब्दी में भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिम में सामाजिक राजनीतिक स्थिति से निकटता से जुड़ा हुआ है। गुरु नानक का जीवन काल बाबर द्वारा उत्तरी भारत की विजय और मुगल साम्राज्य की स्थापना के साथ मेल खाता है। उस समय मुगलों द्वारा लोगों को प्रताड़ित किया गया, जिसकी वजह से लोगों ने आस्था की ओर रुख किया और सिख धर्म का विकास हुआ। लोग हिंदू और इस्लाम दोनों से धर्मांतरित हुए। 1605 में मुगल गद्दी पर जब जहांगीर बैठा तो सिख गुरुओं के साथ संबंधों में टकराव देखने को मिला। अपनी आत्मकथा तुजू के जहांगीरी में उसने स्पष्ट लिखा है कि वो गुरु अर्जुन देव जी के बढ़ रहे प्रभाव से बहुत दुखी था। इसी दौरान जहांगीर का बेटा खुसरो बगावत करके आगरा से Punjab की ओर आ गया। जहांगीर को यह सूचना मिली कि गुरु अर्जुन देव जी ने खुसरो की मदद की है, इसलिए उसने गुरु जी को गिरफ़्तार करने के आदेश जारी कर दिए। जहांगीर ने गुरु अर्जुन देव जी को मरवाने से पहले उन्हें अमानवीय यातनाएँ दी। 30 मई 1606 ईस्वी को यासा के तहत लोहे के गर्म तवे पर बैठाकर उन्हें शहीद कर दिया गया।
यासा के अनुसार किसी व्यक्ति का रक्त धरती पर गिराए बिना उसे यातनाएँ देकर शहीद कर दिया जाता है। गुरु अर्जन देव की मृत्यु के बाद छठे गुरु हरगोबिंद ने अकाल तख्त का निर्माण कर सिख संप्रभुता की घोषणा की और अमृतसर की रक्षा के लिए एक किले की स्थापना की। जहांगीर ने तब ग्वालियर में गुरु हरगोबिंद को जेल में डाल दिया, लेकिन जब कोई खतरा महसूस नहीं हुआ तब कई वर्षों के बाद उन्हें रिहा कर दिया गया। शाहजहां ने भी अमृतसर पर कई हमले किए, जिसकी वजह से सिखों को शिवालिक पहाड़ियों पर पीछे हटने के लिए मजबूर होना पड़ा। नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर ने धर्म की रक्षा और धार्मिक स्वतंत्रता के लिए अपना सर्वस्व त्याग दिया था, जिसकी वजह से वो हिंद की चादर भी कहलाए। औरंगजेब ने इस्लाम कबूल न करने पर गुरु तेग बहादुर को मार डाला और दिल्ली के चांदनी चौक पर उनका सर काटकर लटका दिया। इसके बाद सिखों के दसवें गुरु बने गुरु गोबिंद सिंह ने सिखों के उत्पीड़न को देखते हुए 1699 में अंतरात्मा और धर्म की स्वतंत्रता की रक्षा के आदेश के रूप में खालसा की स्थापना की। इसके बाद लंबे समय तक सिखों और मुगलों का संघर्ष जारी रहा, जो अंततः मुगल शक्ति को कमजोर होने और सिख राज्य की स्थापना के साथ समाप्त हुआ। आइए देखते हैं कैसे। मॉडर्न history of Punjab. सिखों ने धीरे धीरे खुद को एक सिख राज्य में संगठित करना शुरू कर दिया। मुगलों के कमजोर होने पर सोलह में नादिर शाह और 1748 में अहमद शाह अब्दाली के आक्रमणों के बाद Punjab में अव्यवस्था और भ्रम ने सिख शक्ति के उदय में काफी हद तक मदद की। सोलह ईस्वी में सिख अमृतसर में एकत्रित हुए और देग, तेग और फतेह की मुद्रा लेख वाली शुद्ध चांदी के पहले सिक्के चलाए। ये Punjab में सिख संप्रभुता की पहली उद्घोषणा थी। उन्होंने खुद को बारह मिसलों में संगठित किया और Punjab के क्षेत्रों को नियंत्रित किया। इन मिसलों के नेताओं ने प्रदेशों को आपस में बांट लिया। यहाँ तक कि अहमद शाह अब्दाली भी मिसलों को नष्ट करने में असमर्थ था और उसके जाने के दो साल के भीतर सरहिंद और लाहौर में उसके द्वारा नियुक्त राज्यपालों को बाहर कर दिया गया। नाभा, पटियाला और कपूरथला जैसी छोटी रियासतों का उदय हुआ। 18वीं शताब्दी के अंत में महाराजा रणजीत सिंह ने मिसलों को एकजुट किया और एक शक्तिशाली राज्य की स्थापना की। सत्रह से 1805 के बीच रणजीत सिंह ने भंगी मिस्ल के अधिकार से लाहौर और अमृतसर को अपने कब्जे में कर लिया और लाहौर को अपनी राजधानी बनाया। 1808 में रणजीत सिंह ने सतलज नदी पार कर फरीदकोट, मलेरकोटला और अंबाला पर कब्जा कर लिया। इस तरह महाराजा रणजीत सिंह का साम्राज्य पूर्व में सतलज नदी से लेकर पश्चिम में पेशावर तक और दक्षिण में सतलज और सिंधु के जंक्शन से लेकर उत्तर में लद्दाख तक फैला हुआ था। उन्होंने Punjab में कानून एवं व्यवस्था कायम की और कभी भी किसी को मृत्युदंड नहीं दिया। उनका सूबा धर्मनिरपेक्ष था। उन्होंने हिंदुओं और सिखों के वसूले जाने वाले जजिया पर भी रोक लगाई। कभी भी किसी को सिख धर्म अपनाने के लिए विवश नहीं किया।
महाराजा रणजीत सिंह खुद अनपढ़ थे, लेकिन उन्होंने अपने राज्य में शिक्षा और कला को बहुत प्रोत्साहन दिया। उन्होंने अमृतसर के हरमंदिर साहिब गुरुद्वारे में संगमरमर लगवाया और सोना मढ़वाया। तभी से उसे स्वर्ण मंदिर कहा जाने लगा। उनके व्यक्तित्व और उनकी निडरता को देखते ही इतिहासकार कहते हैं कि अगर वो एक पीढ़ी पुराने होते तो पूरे हिंदुस्तान को ही फतेह कर लेते। अठारह में महाराजा रणजीत सिंह की मृत्यु हो गई, जिसके बाद आंतरिक विभाजन और राजनीतिक कुप्रबंधन से साम्राज्य बुरी तरह कमज़ोर हो गया। इस मौके का फ़ायदा ईस्ट इंडिया कंपनी ने उठाया, जिसकी वजह से पहला और दूसरा एंग्लो सिख वॉर हुआ। 1845 के अंत में फिरोजपुर के पास ब्रिटिश और सिख सैनिकों के बीच फ़र्स्ट एंग्लो सिख वॉर हुआ। अंग्रेज़ी सेनानायक मेजर ब्रॉडफुट की नीतियों ने सिख सेनापति लाल सिंह तथा तेजा सिंह को अंग्रेज़ों के विरुद्ध संघर्ष करने के लिए उकसाया। परिणाम स्वरूप खालसा सरकार ने अंग्रेज़ों के विरुद्ध आक्रमण की घोषणा कर दी। इस प्रकार फ़र्स्ट एंग्लो सिख वॉर आरंभ हो गई। इस युद्ध के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड हार्डिंग था और भारत के प्रधान सेनापति का नेतृत्व लॉर्ड गफ के पास था। इस युद्ध में चार लड़ाइयाँ फिरोज शाह, मुदकी, बद्रोवाल और अलीबाल में लड़ी गईं, जिनमें कोई भी निर्णय नहीं हो सका। पांचवी एवं अंतिम लड़ाई सबराव में हुई, जो निर्णायक सिद्ध हुई। इस लड़ाई में अंग्रेज़ी सेना ने सिखों को पराजित कर दिया और 20 फरवरी 1846 को लाहौर पर अधिकार कर लिया। इस युद्ध के पश्चात 9 मार्च 1846 ईस्वी को अंग्रेज़ों और सिखों के बीच लाहौर की संधि हुई। इस संधि के तहत ही सतलज और ब्यास के बीच के क्षेत्र को कश्मीर के साथ कंपनी को सौंप दिया गया। पहले एंग्लो सिख वॉर के बाद सिख सेना अपनी शक्ति को फिर से स्थापित करना चाहती थी। डलहौजी की साम्राज्यवादी नीतियों से भी सिख क्रोधित थे। इसी समय अंग्रेज़ों ने मुल्तान के गवर्नर को हटा दिया। परिणाम स्वरूप जनता ने विद्रोह कर दिया। डलहौजी ने अवसर का लाभ उठाते हुए युद्ध की घोषणा कर दी। इस प्रकार सेकेंड एंग्लो सिख वॉर आरंभ हो गया। सेकेंड एंग्लो सिख वॉर में तीन लड़ाइयाँ लड़ी गईं। 22 नवंबर 1848 ईस्वी को लड़ा गया रामनगर का प्रथम युद्ध था, जिसमें अंग्रेज़ी सेना का नेतृत्व लॉर्ड गफ और सिख सेना का नेतृत्व शेर सिंह ने किया। अगला युद्ध 13 जनवरी अठारह ईस्वी को लड़ा गया चिलियांवाला का युद्ध। ये युद्ध भी बिना किसी जीत के ही समाप्त हो गया। इसके बाद तीसरा युद्ध, अर्थात गुजरात का युद्ध 13 फरवरी अठारह ईस्वी को लड़ा गया, जो निर्णायक सिद्ध हुआ। इसमें अंग्रेज़ी सेना का नेतृत्व चार्ल्स नेपियर ने किया। अंग्रेज़ों ने सिख सेना को पराजित कर दिया। इतिहास में इसे तोपों के युद्ध के नाम से भी जाना जाता है। सेकेंड एंग्लो सिख वॉर में विजय प्राप्त करने के उपरांत 30 मार्च अठारह ईस्वी को लॉर्ड डलहाउजी ने Punjab को अंग्रेज़ी राज्य में मिला लिया। इसके साथ ही Punjab ब्रिटिश भारत का एक प्रांत बन गया।
अठारह में महारानी विक्टोरिया द्वारा जारी शर्तों के तहत Punjab ब्रिटेन के प्रत्यक्ष शासन के अधीन आ गया। औपनिवेशिक शासन का पंजाबी जीवन के सभी क्षेत्रों पर गहरा प्रभाव पड़ा। 19वीं शताब्दी के अंत तक हालाँकि भारतीय राष्ट्रवादी आंदोलन ने प्रांत में ज़ोर पकड़ लिया, आंदोलन से जुड़ी सबसे महत्वपूर्ण घटनाओं में से एक है 1919 का जलियांवाला हत्याकांड, जिसमें British general Reginald Edward Harry Dyer द्वारा लगभग दस हज़ार भारतीयों को गोलियों से भून दिया गया था। ब्रिटिश प्रशासन की एक रिपोर्ट के अनुसार इस नरसंहार में लगभग 400 लोग मारे गए और लगभग 1200 घायल हुए। जहाँ एक तरफ़ अंग्रेज़ों ने Punjab में यह नरसंहार कराए, वहीं पश्चिमी Punjab में नहर कॉलोनियों के निर्माण की वजह से 14 मिलियन एकड़ भूमि खेती के अधीन हो गई, जिसकी वजह से इस क्षेत्र में कृषि पद्धतियों में क्रांति आ गई। आर्थिक रूप से इसने Punjab को भारत के सबसे समृद्ध कृषि क्षेत्र में बदल दिया। सामाजिक रूप से इसने बड़े भूस्वामियों की शक्ति को बनाए रखा और राजनीतिक रूप से इसने भूमि के मालिक समूहों के बीच क्रॉस सांप्रदायिक सहयोग को प्रोत्साहित किया। 1930 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने लाहौर से ही पूर्ण स्वतंत्रता की घोषणा की, लेकिन 1940 में पाकिस्तान के लिए काम करने के मुस्लिम लीग के लाहौर प्रस्ताव ने Punjab को एक अलग भारतीय इतिहास का केंद्र बना दिया। 1946 में Punjab के बहुसंख्यक मुसलमानों और हिंदू और सिख अल्पसंख्यकों के बीच बड़े पैमाने पर सांप्रदायिक तनाव और हिंसा भड़क उठी। कांग्रेस और लीग दोनों नेताओं ने Punjab को अलग करने पर सहमति जताई। उन्नीस में जब भारत को स्वतंत्रता मिली तो Punjab ब्रिटिश प्रांत भारत और पाकिस्तान के नए संप्रभु राज्यों के बीच विभाजित हो गया। स्वतंत्रता के बाद भारतीय Punjab के इतिहास में एक अलग पंजाबी भाषी राज्य के लिए सिख आंदोलन या आसान भाषा में कहें तो खालिस्तान आंदोलन का उदय हुआ। इसका नेतृत्व तारा सिंह ने किया और बाद में उनके राजनीतिक उत्तराधिकारी संत फतेह सिंह ने किया। हालाँकि भाषाई रेखाओं के साथ विभाजित होने के बजाय नवंबर 1956 में भारतीय राज्य Punjab को पटियाला और पूर्वी Punjab राज्य संघ यानी पेप्सू के रूप में संगठित किया गया। धीरे धीरे Punjab के विस्तार के मद्देनजर मुख्य रूप से पंजाबी भाषी क्षेत्र वाले लोगों ने एक अलग राज्य बनाने की मांग तेज कर दी। आखिरकार भारत सरकार ने मांग पूरी की। एक नवंबर 1966 को Punjab को भाषा के आधार पर हरियाणा के ज़्यादातर हिंदी भाषी राज्य और Punjab के नए मुख्य रूप से पंजाबी भाषी राज्य में विभाजित किया गया। इस बीच सबसे उत्तरी जिलों को हिमाचल प्रदेश में स्थानांतरित कर दिया गया और चंडीगढ़ का नवनिर्मित शहर और इसके आसपास का क्षेत्र एक अलग केंद्र शासित प्रदेश बन गया।
हालाँकि किसी भी राज्य का हिस्सा नहीं होने पर चंडीगढ़ शहर को हरियाणा और Punjab दोनों के संयुक्त प्रशासनिक मुख्यालय या राजधानी के रूप में बनाए रखा गया। आगे चलकर नब्बे के दशक में खालिस्तान आंदोलन ने उग्र रूप धारण किया। तब केंद्र सरकार द्वारा इस पर काबू पाने के लिए ऑपरेशन ब्लू स्टार को मंजूरी दी गई। इस आंदोलन और ऑपरेशन ब्लू स्टार को विस्तार से हमने अपनी वीडियो में कवर किया हुआ है, जिसका वीडियो लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दिया है। आप वहाँ से इसकी विस्तृत जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। कंक्लूजन। तो दोस्तों, ये था Punjab राज्य का गौरवशाली इतिहास। Punjab पर शुरू से कितने ही राजाओं ने राज किया। अपनी भौगोलिक स्थिति के कारण Punjab क्षेत्र पश्चिम और दक्षिण दोनों ओर से लगातार हमले के प्रभाव में आया। Punjab को फारसियों, यूनानियों, सीथियनों, तुर्कों और अफगानों के आक्रमणों का सामना करना पड़ा। इसका परिणाम यह हुआ कि Punjab सदियों से कटु रक्तपात का गवाह बना। यही कारण है कि इसकी संस्कृति हिंदू, बौद्ध, इस्लामी प्रभावों को जोड़ती है। StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।